और एक और बड़ी खबर का रूख करेंगे बीजेपी चलाईगी बूट सत्यापन अभियान 16 अगत से शो होगा बीजेपी का बूट सत्यापन कारिकरम 21 अगस्त तक ये सत्यापन अभियान चलाई जाएगा हर बूट पर 21 सदस्ये समीती का गठन किया जाएगा बूट समीती के सदस्यों को पन्ना प्रमुकों की जिम्मेदारी सौपी जाएगी हर बूट पर 15 से 20 पन्ना प्रमुक तैनात होंगे एक पन्ना प्रमुक पर 60 मतदाताओं की जिम्मेदारी होगी और अबनीश मेरे सयोगी लगातार लखनों से बने हुए है अब नीश बीजेपी लगातार 2022 की रणनीती बना रही है और ये रणनीती पन्ना प्रमुखों की जिम्मेदारी बूथ जो बूथ लेवल पर अपना कारिकरम चला कर जिस तरह से सौपी जा रही है इसको किस तरह से देख रहे हैं आप बाजपा के जित्ते भी उच्छे स्तरी नेता है उन्होंने अपनी बैठकों में साप कर दिया है कि विदानसवा चुनाव में जीत का जो मुल मंत्र होगा वो बूथ होगा और पन्ना प्रमुखों की तैनाती सुरू कर दे जाएगी बूथ का समीतियों का गठन सुरू कर दिय जाएगा 21 सदस सी कमेटी गठित की जाएगी एक बूथ पर 21 सदस से होंगे इसमें से 15 से 20 सदस से ऐसे होंगे जिनको पन्ना प्रमुख की तैनाती दी जा सकती है क्योंकि माना जा रहा है कि एक बूथ पर 120 ओटर ही पन्ना जाएगा तो ऐसे में माना जा रहा है कि तमाम जो पन्ना होते हैं उसमें एक बार में करीब 20 ओटर होते हैं तो 20 ओटर की जो संखिया है उस हिसाब से अलग अलग जीतने भी पन्ना प्रमुखें, उनकी तयनाति की जाएगी तो बूत का जो सत्यापन कार है वो एकी सगस तक चला जाएगा ऐसे में तमाम जो बूत खाली हैं वहाँ पे लोगों को लगाया जाएगा और जहां भी बूत में कोई सक्री कार करता नहीं है तो वहाँ पे सक्री कारता की नुप्ति की दाएगी उसका सत्यापन किया जाएगा बूत सत्यापन के कारकरम के दोरान तमाम प्रभारी मंत्री और प्रदेश के पदादिकारी भी मौझूद होंगे जो अपने अपने जनपद में बूत के जित्ते भी सत्यापन कारे हो रहे हैं उसका वो निरिच्छड करेंगे उसको देखेंगे और सकरी कारकरताओं को ही उसम तुमाम जो नीतियां हैं वो पहुंचेंगी और बिधान सभा चुनाओं के दोरान मतदाताओं को पहुंचाने की भी वेवस्ता भारती जनता पार्टी की तरब से की जाएगी ऐसे में भूत पर तमाम बाइक सवार भी तैनात होंगे जो बूत के कारकरता ही होंगे और उन लो आगे भी आप सब्डेट लेंगे